न्यूजीलैंड के कप्तान Kane Williamson ने भारत के खिलाफ पहले वनडे में आठ विकेट से हार के बाद बोला कि हड़बड़ी में कोई फैसला करने का समय नहीं है और उनकी टीम को सीरीज में वापसी करने के लिए कुछ मामूली सुधार की जरूरत है। न्यूजीलैंड की टीम अड़तीस ओवर में एक सौ सत्तावन रन पर आउट हो गई थी और भारत ने पैंतीस ओवर में लक्ष्य हासिल कर लिया। Williamson ने कहा, यह हमारा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन नहीं था और मुझे लगता है हमें छोटी छोटी चीजों पर गौर करने की जरूरत है। हमारे प्रदर्शन पर हड़बड़ी में कोई फैसला करने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा, ये कुछ क्षेत्रों की पहचान करके उनमें बेहतर प्रदर्शन करना है और जब हम सभी विभागों में अच्छा खेल दिखाते हैं तो फिर किसी भी टीम को हरा सकते हैं, लेकिन हमारा सामना भारत जैसी मजबूत टीम से हुआ। आपको बता दें, Williamson ने भारतीय गेंदबाज और विशेषकर स्पिनरों ने न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों की कमजोरी सामने ला दी। उन्होंने कहा, पिच खराब नहीं थी, लेकिन हमने जैसी उम्मीद की थी उससे भिन्न थी। हमें इस पिच पर अधिक चतुराई से बल्लेबाजी करने की जरूरत थी। कुछ विभागों में उन्होंने हमारी कमजोरी सामने ला दी। उन्होंने इस विकेट पर जिस लेंथ से गेंदबाजी की वह बेजोड़ थी। उन्होंने हमारे लिए रन बनाना मुश्किल कर दिया था, इसलिए काफी कुछ सीख मिली। Williamson ने भारतीय गेंदबाजों की तारीफ करते हुए कहा, भारत के तमाम गेंदबाजों ने बेहतर प्रदर्शन किया और इस जीत में उन सबकी भूमिका थी, लेकिन हमें बेहतर होने की जरूरत है। तो ऐसे में देखना होगा न्यूजीलैंड की टीम दूसरे वनडे में किस उम्मीद के साथ उतरेगी। आप भी इस खबर पर अपनी राय जरूर दीजिएगा। साथ ही आपके अपने चैनल Headlines Sports को भी फ्री में सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।